हे नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? तो दोस्तों हम अपने फेवरेट अड्डे पे आ चुके हैं और जो भी इस वीडियो में नया है उनको बता दूं कि मैं एक रेक्टम कैंसर सर्वाइवर हूं विथ परमानेंट कोलोस्टोमी। मुझे 10 साल से कोलोस्टोमी बैग है और काफ़ी अच्छी नॉर्मल लाइफ में जी रहा हूँ। इस चैनल पे मैं ज़्यादातर इसी कैटेगरी के ऊपर वीडियोस बनाता हूँ, कैंसर, कोलोस्टोमी, कोलोस्टोमी से रिलेटेड गाइड, कैसे आप कोलोस्टोमी के साथ में एक अच्छी लाइफ जी सकते हो, इसी रिलेटेड हम वीडियोस बनाते हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो बहुत खास है क्योंकि आज का वीडियो स्पेशली cancer patient और cancer patient के फैमिली के लिए है। यस, रिसेंटली मुझे किसी ने कॉल किया था और ये चीज़ मुझे बहुत पहले से भी पता है और ये इंडियन सोसाइटी में है भी। तो वीडियो का टॉपिक दोस्तों ये है कि क्या कैंसर के बारे में हमें cancer patient को बताना चाहिए या तो क्या आ, कैंसर के बारे में हमें अपने फैमिलीज़ में या तो दूसरों को बताना चाहिए या नहीं चाहिए कि आपको कैंसर है या तो आपका ट्रीटमेंट चल रहा है। तो इस वीडियो में हम कहीं ना कहीं यही टॉपिक के ऊपर बात करेंगे कि क्या सही है या ये चीज़ें या गलत है। तो दोस्तों मैं अपने ओपिनियन के हिसाब से अगर कोई चीज़ आपको बताऊं तो आपको ज़रूर सबको बताना चाहिए। यस, ज़रूर सबको बताना चाहिए, क्योंकि आपको पहले तो ये समझना है कि आपको एक बीमारी हुई है, आपको कोई ऐसा नहीं है कि कोई आपने जुर्म कर दिया है जो आप इसको बता नहीं सकते हो। और बीमारी किसी को भी हो सकती है। यस, किसी को भी हो सकती है। इवन दुनिया का सबसे स्वस्थ इंसान है जो उसको भी हो सकती है, सबसे पैसे वाला इंसान है उसको भी हो सकती है, सबसे सुंदर इंसान है उसको भी हो सकती है, कोई भी अंग में हो सकती है। जी हाँ दोस्तों, कोई भी अंग में हो सकती है। तो कैंसर के नाम से घबराना नहीं है। यस, और दूसरी बात, क्या फैमिली वालों को या तो रिलेटिव्स को बताना चाहिए या नहीं चाहिए? क्योंकि मैंने बहुत बार देखा है कि लोग कैंसर के बारे में अपने फैमिलीज़ वगैरह में बताते नहीं हैं। तो दोस्तों कहीं ना कहीं ये गलत है। आपको जितना हो सकता है जो भी आपके करीबी है उनको बताना चाहिए, क्योंकि दोस्तों ये जो सफ़र है ना कैंसर का, मुझे ऐसा लगता है कि ये थोड़ा इजी सफ़र नहीं है, ये मुश्किल सफ़र है और इसमें आप जितने लोगों को अपने साथ इकट्ठा करोगे और जितने लोग आपके साथ में होंगे, आपका आत्मबल उतना ही बढ़ेगा और कहीं ना कहीं आपको ये जो जर्नी है इसको फेस करने में थोड़ी आसानी होगी। यस, फेस करने में आसानी होगी। तो अब दोस्तों लोग सोचते हैं कि हम बताएंगे तो लोग क्या कहेंगे कि आपको कैसे हो गया, नहीं हो गया। तो मैं एक चीज़ आपको बताना चाहता हूँ कि दोस्तों लोग क्या कहेंगे, या तो लोग नेगेटिव कहेंगे, या तो नेगेटिव वाइब्स देंगे, या तो नेगेटिव माहौल बनाएंगे। तो दोस्तों 10 में से 2-3 लोग या 5 लोग हमेशा समाज में रहते ही है जो आपको नेगेटिव चीज़ें बताएंगे। यस, या नेगेटिव ये देंगे, माहौल बनाएंगे, या तो कुछ भी ऐसी चीज़ें बोलेंगे जो आपको अनुकूल ना हो आपकी सिचुएशन में। तो वो लोग हमेशा रहने वाले हैं, आपके परिवार में रहने वाले हैं, वो समाज में रहने वाले हैं, पर हमें उनकी चिंता नहीं करनी है। हमें आप ज़्यादा से ज़्यादा लोग को बताओगे तो दोस्तों कहीं ना कहीं आपको ये जो सफ़र है ना, ये सफ़र आपको थोड़ा आसान हो जाएगा, क्योंकि ये सफ़र दोस्तों अकेले चलने में बहुत मुश्किल होगी आपको। और फैमिली मेम्बर्स में भी बहुत सपोर्ट चाहिए होता है, रिलेटिव्स का सपोर्ट चाहिए होता है, क्योंकि ये आ, मुश्किल समय है दोस्तों। इसमें तो आपके जो करीबी है, जो आपके शुभचिंतक है, वो कहीं ना कहीं अगर जब साथ में जुड़ेंगे तो ये जो सफ़र है इसको फेस करना थोड़ा आसान हो जाएगा। और बिल्कुल भी फ़िक्र ना करें कि लोग क्या कहेंगे। लोग दोस्तों कहने वाले कहते रहेंगे, कुछ भी कहेंगे, पर बहुत अच्छे लोग भी होते हैं जो आपको सपोर्ट करेंगे ये टाइम पे आके और आपका आत्मबल बढ़ाएंगे। और ये सिचुएशन में दोस्तों यही चाहिए होता है। एक जो पेशेंट होता है ना, उसको अकेले वो ये जर्नी नहीं तय कर सकता, क्योंकि उसमें इतना इस वक्त बल नहीं होता। मैं अपनी बात करूं कि मैं कोई अभी आपको जो वीडियोस बना रहा हूं तो इसका मतलब ये नहीं है कि मैं बहुत उस वक्त बहुत मोटिवेटेड था। नहीं दोस्तों, हम सब टूट जाते हैं उस समय। तो उस समय अगर आपके दोस्त, आपके फैमिली मेम्बर, आपके रिलेटिव्स और कहीं ना कहीं ये सब चीज़ें जुड़ते हैं तो आपकी फैमिली को भी आपको बल मिलेगा और आपको भी बल मिलेगा। तो बिल्कुल ना घबराइए कि कैंसर का नाम सुनते ही लोग क्या सुनेंगे या तो क्या कहेंगे। दोस्तों मैं एक चीज़ बताता हूँ, जब मैंने कैंसर का नाम सुना था ना, उस वक्त मुझे बहुत ही मतलब चोट लगी थी, या तो बहुत मतलब धक्का लगता है ना, पर कुछ ही दिनों बाद में वो कैंसर का नाम मेरे लिए बहुत कॉमन हो गया था, क्योंकि अब मैं cancer patient था उस वक्त और वो इतनी चीज़ें नहीं डराती, पर शुरुआत में कुछ चीज़ें डराती है। इवन आज भी लोग मुझे कहीं ना कहीं मैसेज करते हैं, कुछ भी करते हैं। मैं हंड्रेड परसेंट समझ सकता हूँ कि हर एक फैमिली में जब भी कैंसर की बात आती है या तो कैंसर की बीमारी आती है तो उनको बहुत झटका लगता है, पर कुछ समय बाद में सबका ट्रीटमेंट भी होता है और वो उस माहौल में एडजस्ट कर जाते हैं। तो वैसे ही आप अगर किसी को भी बताएंगे या तो खुद पेशेंट को भी बताएंगे तो कुछ समय के लिए मे भी उसको चोट लगे, पर दोस्तों वो चोट थोड़ी सी ज़रूरी भी है, क्योंकि ये जो सफ़र है ना उसमें आपको हिम्मत बनाए रखना है और बिना सब कुछ जाने और बिना कुछ समझे या तो बिना लोगों के सपोर्ट के ये चीज़ें आप अकेले सामना नहीं कर पाओगे। इसीलिए जितना हो सकता है उतना लोगों को बताओ, अपने शुभ चिंतकों को बताओ या तो अपने फैमिली मेम्बर्स में बताओ, कोई दिक्कत नहीं है आपको। मैं बोल रहा हूँ कि आपको सपोर्ट ही मिलेगा। आज की डेट में बहुत सारे लोग सपोर्टिव ही है इस बीमारी को लेकर, तो फ़िक्र मत करो, कुछ भी है आप अपने फैमिली मेम्बर्स को बताओ और कहीं ना कहीं वो जो सपोर्ट चाहिए इस जर्नी को फेस करने के लिए वो आप अपनी फैमिली को साथ में लेकर चलो, ठीक है। I hope जो मुझे बताना था, जो मुझे मैसेज देना था वो इस वीडियो में क्लियर हुआ है लोगों को। बाकी तो वीडियोस और आते रहेंगे और कैंसर से रिलेटेड, कोलोस्टोमी से रिलेटेड वीडियोस हमेशा मैं बनाते रहता हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। बाकी कुछ भी डाउट है तो भी आप मोस्ट वेलकम हो। यस, ठीक है, तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक take care and good bye.